आज मुल्निवासी विद्यार्ती संग यूनिट जिला जौनपुर के नेतरत में ग्राम सभा अब्दुल्ला प्रभला करकंच कला में एक मीटिंग की गई जिसके अजचता संजय कुमार ने की आजयन में संग्ठनात्मक विचार देते हुए मुल्निवासी उमेश चंद गौतम और मुल्निवासी सुजित कुमार ने विचार रखे यहां हमारी सैयोगी अर्विंद कुमार राओ ने बारता की जो गाउं गाउं में सिच्छा चलाई जा रही है उसका उद्देश सिर्फ यह कही है कि सैच्छिक सिच्छा के साथ साथ समाजिक सिच्छा बराबर समयक सिच्छा होता है जिसको पूर सिच्छा कहा जाता है क्योंकि यही पूर सिच्छा मिल करके दोनों वह एक समयक सिच्छा बनती है और इंसान तभी इस दुनिया में समझ सकता है क्या गलत है क्या सही है यही सिच्छा जो समाजिक सिच्छा यही सिच्छा न होने की वज़े से देश भर में 85% मुलिमासी समाज में इसलिए आज वह गलत गलत कारियों में लगे हैं इसलिए यह डबल सिच्छा दी जा रही है इसलिए ताकि सबको पता चल सके किस दुनिया मे किया गलत है क्या सही है और जो ये विद्यार्थी पढ़ रहे हैं इनको सिछा किस परकार पे सिछा दिया दिया रहा है उनको जो तीचर रखा गया है उसका खर्च वहां कैसे हो गाउं गाउंस चलाई आ रही यह तुम्हें बता दिया कि सैच्छुड़िक सिच्छा प्लस समाजिक सिच्छा दोनों दिया जा रहा है और यह गाओं घर से ही टीचर लगाया जा रहा है क्योंकि यह जो विरुजगारी बढ़ चुकी है हर घर में भी यह बिसी मसी बहुत से लोग है बैठे हैं उन्हीं लो इसे रोकना है वातमा परमात्पा पे जो हमारा समाज निरंतर सद्यों से लगाता आया है उसको रूक करके इन बच्चों की सिच्छा पे लगाना है और यह बच्चे उसी पैसे से एक दिन बहुत आगे निकल कर जाएंगे इसे तमाम बहुत बढ़ी थियोरी है उसे भारती संबिधान सम्मान सवर्धन और सुरच्छा है और इसका उद्देश से कही है कि हमारा समाज जो संबिधान है डोर टू डोर अर्थात घर घर हमें जाना है घर घर हमें संबिधान के बारें बताना है क्योंकि मेरा समाज अभी संबिधान को जानता नहीं है जानता तो है पर उनकी कार क्या है अन्शेत क्या है अनसूचिया क्या है भाग क्या है आपका इस आयोजन में रिविंद कुमार ने संचालन किया आयोजन में सेक्ड़ों लोगों ने अपनी उपसिसी दर्च कराई